Hey friends, welcome. कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज की रीडिंग में हम चेक करने वाले हैं आप दोनों के मन में क्या चल रहा है एक दूसरे के लिए, इस रिश्ते के लिए। आप दोनों क्या सोच रहे हैं, क्या महसूस कर रहे हैं, आगे क्या होने वाला है, कब तक होने वाला है एंड आप लोगों के लिए क्या guidance है। Reading friends timeless, general, collective है। बट स्टिल फ्रेंड्स जो भी numbers, dates, zodiacs important and prominent होंगे मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगी। Without much further ado let's get started. Positive energies को फ्रेंड्स एक्सचेंज करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। ओम गौरी शंकराय नमः। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स के दिल और दिमाग में क्या चल रहा है। तो ये है मेरे व्यूअर्स की एनर्जीज। ऐसा लग रहा है कि आपके मन में ना एक जंग छिड़ी हुई है। इस कनेक्शन को लेकर ओवर थिंकिंग है, स्लीपलेस नाइट्स हैं, पूरी रात आप सो नहीं पाते हैं, खुल के सांस नहीं ले पाते हैं, बहुत ज़्यादा सफोकेटेड फील करते हैं। ऐसा लगता है कि जैसे इस कनेक्शन में सब कुछ ख़त्म हो चुका है या फिर ऐसा लगने लगा है कि इस कनेक्शन में कभी कुछ नहीं हो पाएगा। दम घुटने लगा है आपका। वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं। आप में से कुछ लोग एंग्जाइटी से परेशान हैं एंड वहीं कुछ लोग पैनिक से या फिर डिप्रेशन से। ऐसा लग रहा है इस कनेक्शन में इतनी सारी प्रॉब्लम्स एक साथ आ रही हैं या चल रही हैं, या तो आपका आपके पर्सन से बार बार झगड़ा हो जाता है, या वो आपको कुछ ऐसा बोल देते हैं जो उन्हें नहीं बोलना चाहिए, या फिर कुछ ऐसा लग रहा है कि आप लोगों का कनेक्शन ख़त्म हो चुका है एंड बहुत ही बुरे वे से ख़त्म हुआ है, जिसकी वजह से आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। फैमिली डिस्टर्बेंस हो सकता है, सो सॉरी फ्रेंड्स, बाहर से बहुत नॉइज़ आ रहा था तो इसलिए मैंने पोज ले लिया। तो ऐसा लग रहा है कि सिनारियो कुछ भी हो, लेकिन मेरे व्यूअर्स को बाय हार्ट लगता है कि उन्हें इस कनेक्शन में जस्टिस नहीं मिला है, उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई है, बुरा सलूक हुआ है एंड फाइनली कुछ भी उन्हें ऐसा नहीं मिला जो वो डिज़र्व करते हैं, जिसकी वजह से मेरे व्यूअर्स बहुत बहुत डिस्टर्ब एंड परेशान हैं। आप में से बहुत सारे लोग soulmate कनेक्शन से डील कर रहे हैं, वहीं कुछ लोग कार्मिक कनेक्शन से भी डील कर रहे हैं। वैसे चांसेस काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रहे हैं। Five fourteen twenty three number, nine eighteen twenty seven, two eleven twenty nine and twenty, ये नंबर, ये डेट्स इंपॉर्टेंट एंड प्रोमिनेंट हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस एनर्जी से ऑपरेट कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताएं। अब हम चेक कर रहे हैं आपके पार्टनर्स का क्या हाल है, क्योंकि आपका तो हाल मैं फील कर पा रही हूँ बहुत ही बुरा है और आपके पर्सन भी कोई बहुत ज़्यादा खुश नहीं है। फ्रेंड्स, आपके पर्सन की अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो ऐसा लग रहा है कि हार्ट ब्रोकन तो ये भी हैं, होपलेस ये भी हैं, टोटली थर्ड पार्टी को लेकर डिस्टर्ब ये भी हैं। बट स्टिल जिस इंसान ने ज़्यादा एफर्ट्स लगाए होते हैं, जैसे कि हो आप, वो इंसान ऑब्वियसली ज़्यादा परेशान होता है। एंड जिस इंसान की वजह से बहुत ज़्यादा एफर्ट्स ही नहीं लगे तो उसकी परेशानी भी कम ही होती है। तो आप दोनों में बस यही डिफरेंस है। और हो सकता है प्रॉब्लम्स भी आपके पर्सन की फैमिली की साइड से है, आपके पर्सन की ही प्रॉब्लम्स की वजह से है, तो इसकी वजह से भी मुझे लग रहा है कि आप ज़्यादा नेगेटिव हैं, आपको लग रहा है कि कुछ भी सही नहीं हो रहा और आपके पर्सन को लग रहा है कि बस अभी सही वक्त नहीं है, जब वक्त सही आएगा तो सब कुछ सही हो जाएगा। वैसी वाइब्रेशंस यहाँ पर हैं। टेम्परेंस की एनर्जीज है, धैर्य की एनर्जीज हैं, सब्र की एनर्जीज हैं। उन्हें लगता है कि अभी थोड़ा सा पेशेंस रखने की नीड है, वन डे सब ठीक हो जाएगा।
एट ऑफ वैंड्स की एनर्जीज है, थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जीज हैं। परेशान तो फ्रेंड्स आपके पर्सन भी हैं और काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, बट ये कंजर्वेटिव हैं क्वाइट। ये अपनी परेशानियों को किसी को बताना नहीं चाहते, जताना नहीं चाहते, चुप रहना चाहते हैं, सब्र रखना चाहते हैं एंड इनका विश्वास है कि वन डे सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन इस टाइम आपको ऐसा लगने लगा है कि कुछ कभी ठीक नहीं होगा एंड आप बहुत ही इम्पेशेंट हो रहे हो। आपके अंदर तो वो एनर्जीज है आर या पार कि या तो अब सब कुछ फेवर में हो जाए या मुझे इस कनेक्शन से अब बाहर निकलना है, क्विट करना है, मूव ऑन करना है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कुछ लोगों के लिए eight seventeen twenty six, three twelve twenty one thirty, ये नंबर, ये डेट्स भी इम्पॉर्टेंट एंड प्रोमिनेंट हो सकते हैं। अगर मैं जोडियक्स की बात करूँ, Aries, Leo, Sag, Gemini, Libra, Aquarius, Pisces, Scorpio and Cancer भी इम्पॉर्टेंट एंड प्रोमिनेंट जोडियक्स हैं। कलर की बात करूं, red, green, yellow, brown, black आप में से कुछ लोगों के फेवरेट कलर हो सकते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स और उनके पार्टनर्स की म्यूचुअल एनर्जीज क्या हैं, म्यूचुअली वो क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्या चाह रहे हैं। ओम नमः शिवाय। द स्टार, देखो दोनों ही ये चाह रहे हो कि इस कनेक्शन में बोथ साइड से सभी चीज़ें ठीक हो जाएं, बैलेंस आ जाए। जैसे पहले आप एक दोनों लाइक आप दोनों एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से थिंग्स को देखते थे, डील करते थे, प्यार से रहते थे, वो थिंग्स रिक्रिएट हो जाएं। आप दोनों ही इस कनेक्शन को लेकर पॉजिटिव हो, आप दोनों ही एक दूसरे को खोना नहीं चाहते। तो आप दोनों का कहीं ना कहीं मन यही है कि सब कुछ ठीक हो जाए, काश सब कुछ ठीक हो जाए। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी आ गए हैं यहाँ पर और आप दोनों ही हेल्दी लेवल का कम्युनिकेशन, कमिटमेंट या कोई सॉलिड एक्शन इस कनेक्शन के लिए लेना चाहते हो। तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग और सॉलिड एनर्जीज हैं आप दोनों की। मूनोलॉजी से चेक करते हैं आपकी साइड क्या आता है। आपकी साइड आ रहा है कम्युनिकेशन इज की। तो अगर आपके पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं तो एक बार बात कर लो, हो सकता है आपको कोई क्लैरिटी मिल जाए जिसके बाद आपको अपनी आगे की लाइफ में नेक्स्ट डिसीजन लेने में आसानी हो जाए।
एंड आपके पर्सन के लिए है conclusions are within reach. तो 110% जो भी थर्ड पार्टी सिचुएशन है उसमें से वो बहुत जल्दी बाहर निकलने वाले हैं। एंड इस कनेक्शन को लेकर भी एक मेजर डिसीज़न आपके पर्सन लेने वाले हैं। आप दोनों के लिए guidance है कि अभी थोड़ी हैवी एनर्जीज है तो इसको रिलीज़ करने की ज़रूरत है। मेडिटेशन करें, रिलीज़ कर दें नेगेटिविटी को अपने अंदर से, ठीक है। अब मैं चेक कर रही हूँ आप अपने पर्सन को क्या कहना चाहते हैं। तो आप अपने पर्सन को कहना चाहते हैं you value everything I share. अब हम चेक कर रहे हैं आपके पर्सन आपको क्या कहना चाहते हैं। Romance, the revolution in our story is real romance. तो बहुत ही ब्यूटीफुल से मैसेजेस हैं आप दोनों के एक दूसरे को लेकर। अब हम चेक कर रहे हैं नेक्स्ट इस कनेक्शन में क्या होगा, कब तक होगा। फ्रेंड्स, पर्सनल रीडिंग्स की फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, डिटेल सिर्फ और सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। अगर आप लोग चाहते हैं कि एक ऐसा सेशन हो जिसमें सिर्फ यहाँ की तरह कलेक्टिवली सभी की बात ना हो, सिर्फ आपकी एंड आपके पर्सन की बात हो, तो आप लोग बुक करा सकते हैं। न्यू ईयर पे स्पेशल ऑफर है, सभी सेशंस पर 20% डिस्काउंट है, तो जल्दी से जाइए और बुक कराइए। इजीली बुकिंग है, व्हाट्सएप करके आप इजीली बुक करा सकते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं इस कनेक्शन में आगे क्या होगा, कब तक होगा। टेम्परेंस, टेम्परेंस आ रहा है, यूनिवर्स कह रहा है सब होगा। धैर्य, सब्र और विश्वास। अगर आपके अंदर सब्र है, धैर्य है, श्रद्धा है, विश्वास है, तो आपका कोई काम ऐसा नहीं है जो नहीं बनेगा, बनेगा। जहां इन तीनों में से एक का भी धागा टूटा या कच्चा पड़ा, वही काम डिले और पोस्टपोन होने शुरू हो जाते हैं। पेज ऑफ कप्स, बहुत जल्दी आपकी आपके पर्सन से खुल के बात होने वाली है इस कनेक्शन के बारे में। एंड ये टाइम फ्रेम रहेगा टू डेज और टू वीक्स कुछ लोगों के लिए। Thank you so much for watching friends, may God bless you, take care.